बुद्ध्या विशुद्ध्या युक्तो धृत्यात्मानं नियम्य च शब्दादीन विषयान् त्यक्त्वा रागद्वेषो व्युदस्य च। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का इकतालीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, बुद्ध्या विशुद्ध्या युक्तो, अर्थात बुद्धि शुद्धि के लिए जुड़ा, धृत्यात्मानं नियम्य च, अर्थात और अपने निश्चय नियम के लिए शब्दादीन विषयान त्यक्त्वा, अर्थात शब्द आदि विषयों को त्याग करके, राग द्वेषो व्युदस्य च, अर्थात और राग द्वेष से रहित। तो श्री कृष्ण अब ब्रह्म को जानने के योग्य व्यक्ति का वर्णन करते हैं और कहते हैं कि ऐसा जो व्यक्ति होता है वह शुद्ध बुद्धि और अनुशासित धृति अर्थात इच्छा शक्ति द्वारा परमात्मा से जुड़ा रहता है और जो शब्द आदि इंद्रियों के विषयों को त्याग करके राग द्वेष से मुक्त हो जाता है, वह ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करने के लिए योग्य होता है। तो यहाँ पर हमें जो समझना है वो ये है कि जो शुद्ध बुद्धि होती है वह वो है जो कि सांसारिक कामनाओं से मुक्त होती है, और अनुशासित धृति वह है जिसको धारण करने वाला व्यक्ति जो होता है वह केवल प्रभु से मिलन की कामना करता है। तो इस प्रकार शुद्ध बुद्धि और अनुशासित धृति जो है वह कुछ ऐसी होगी जो कि इंद्रियों के जो विषय होते हैं उनके प्रति उदासीन होगी, क्योंकि जो इंद्रिय विषय होते हैं वह बुद्धि को व्याकुल करते हैं और धृति को दुर्बल बनाते हैं। तो इसलिए यदि किसी को ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो उसको ऐसा व्यक्ति बनना होगा जो कि इंद्रियों के विषय से प्रभावित ना हो, तो उसकी जो बुद्धि है वह इंद्रिय विषयों से व्याकुल ना हो और जिसकी जो धृति है वह उन विषयों को देखकर दुर्बल ना हो, वह अपनी धृति को, अपने निश्चय को जो है ठीक प्रकार से रख पाए कि वह इंद्रियों के विषयों से व्याकुल ना हो। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि अनुशासित धृति और शुद्ध बुद्धि केवल उस व्यक्ति की हो सकती है जो कि विषयों का त्याग कर चुका है। अब इंद्रियों के विषयों का त्याग सीधे सीधे राग और द्वेष से मुक्ति प्रदान करने वाला होता है, क्योंकि हमारा जो जीवन होता है उसको जीते हुए निश्चित ही हमारे जीवन में हमें सुखद और दुखद दोनों ही प्रभाव प्रकार के अनुभव आएंगे। और जब व्यक्ति को किसी अनुभव के सुखद और दुखद होने की चिंता नहीं रह जाती तो स्वाभाविक है कि उस प्रकार का जो व्यक्ति है वह इंद्रियों का त्याग कर चुका है, क्योंकि यह जो जो अनुभव का सुखद या दुखद होना है वह केवल इंद्रियों के माध्यम से ही व्यक्ति को पता चलता है। तो यदि कोई व्यक्ति जो है वो इंद्रियों का त्याग कर चुका है तो उसके लिए फिर सुखद और दुखद अनुभव नहीं रह जाते, वह स्वयं में ही जो है स्थित हो जाता है। तो इस प्रकार से जब कोई सुखद और दुखद अनुभव व्यक्ति के लिए रहता ही नहीं है तो ऐसे व्यक्ति में ना तो राग होगा ना द्वेष होगा, क्योंकि ना तो वह सुखद की ओर आकर्षित होगा और ना ही वो दुखद से दूर जाएगा। तो इसलिए उसमें राग द्वेष होगा ही नहीं, वह राग द्वेष से मुक्त हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से तीनों ही कारक जो यहाँ पे श्री कृष्ण ने बताए हैं वह एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं। जहाँ पर कि एक में भी यदि विकास होता है तो फिर सभी में विकास होगा। यदि हमारी बुद्धि शुद्ध हो जाती है और हमारी धृति जो है वह दृढ़ हो जाती है तो उससे फिर यह ही होगा कि हमारे हमारे इंद्रियों के विषय के प्रति वैराग्य उत्पन्न हो जाएगा और राग द्वेष से हम मुक्त हो जाएंगे। ठीक इसी प्रकार से यदि हमारे में इंद्रियों के प्रति वैराग्य उत्पन्न हो जाए तो उससे हमारी जो बुद्धि होगी वह स्वतः शुद्ध हो जाएगी और जो धृति होगी वह स्वतः दृढ़ हो जाएगी। और यदि हमें राग द्वेष ना हो तो फिर हमें विषयों के प्रति आसक्ति वैसे ही हो जाएगी। तो ये तीनों ही जो कारक हैं ये एक दूसरे के साथ में कार्य करते हैं। जहाँ पर एक को भी यदि हम दृढ़ बनाएंगे तो हमारे सारे जो ये कारक हैं सभी दृढ़ होते चले जाएंगे, और यदि हम एक में दुर्बलता उत्पन्न करेंगे तो ये सारे ही कारक जो हैं इनमें दुर्बलता उत्पन्न हो जाएगी। तो जब व्यक्ति ब्रह्म को प्राप्त करने की योग्य होता है या उस योग्यता को प्राप्त करता जाता है तो उसमें इन सभी जो यहाँ पे कारक हैं उन सभी में उसमें वृद्धि होती चली जाती है कि वह जो व्यक्ति होता है उसकी बुद्धि शुद्ध हो जाती है, उसकी जो धृति होती है वह अनुशासित हो जाती है, उसमें इंद्रियों के विषयों के प्रति वैराग्य उत्पन्न हो जाता है और उसमें राग और द्वेष जो हैं वह दुर्बल होते चले जाते हैं और वह राग और द्वेषों से मुक्त होता चला जाता है। तो यही संदेश यहाँ पे श्री कृष्ण का था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।